दोस्तों, अगर आप भी महेंद्र सिंह धोनी को महान खिलाड़ी मानते हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों वेस्टइंडीज दौरे के लिए जैसे धोनी का कोच बनाया गया, वैसे ही उनका जलवा दिखना भी शुरू हो गया। इस खबर को सुनने के बाद धोनी के चेले ऋतुराज गायकवाड़ ही नहीं, बल्कि shubmangill ने भी अपने बल्ले से इतना खौफनाक प्रदर्शन किया, जिसे देखकर तो पूरी दुनिया दंग है। तो आखिर कैसे गिल ने जड़ा तूफानी शतक, ऋतुराज ने कैसे धोनी के सम्मान में उड़ाई गेंदबाजों की धज्जियाँ, उनकी विस्फोटक बल्लेबाजी की पूरी हाईलाइट हम आपको दिखाएँगे। लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है कि ऋतुराज और गिल में कौन सबसे बेहतरीन ओपनर बल्लेबाज है, नीचे comment करके जरूर बताएँ। दोस्तों, वेस्टइंडीज के खिलाफ जब भारत के युवा खिलाड़ियों को अपनी प्रतिभा दिखाने का मौका मिला, तब कुछ ऐसा चमत्कार देखने को मिला जिसमें पूरे क्रिकेट जगत को हैरान कर दिया। जी आपको बता दें, टीम इंडिया को एक महीने के भीतर वेस्टइंडीज के खिलाफ दो टेस्ट मैचों के साथ साथ तीन वनडे और पांच टी ट्वेंटी मैचों की बेहद रोमांचक सीरीज खेलनी है, जहां वनडे और टेस्ट के लिए टीम इंडिया का ऐलान भी हो चुका है। तो वहीं अब सूत्रों की ऐसी खबर निकल कर आई है कि महेंद्र सिंह धोनी भारतीय क्रिकेट टीम को वेस्टइंडीज दौरे में बतौर कोच ज्वाइन करने वाले हैं। इसे सुनने के बाद तो जहां 140 करोड़ भारतीय बेहद खुश थे, तो वहीं सभी भारतीय खिलाड़ी भी खुशी का उनका ठिकाना नहीं था। तो धोनी ने अपनी पदवी संभालते ही अपना जादू बिखेरना भी शुरू कर दिया। जी हां दोस्तों, जहां फैंस में इस तरह इस बात की खुशी थी, तो वहीं दूसरी तरफ दो उभरते सितारों ने अपनी बल्लेबाजी से पूरी दुनिया को हिलाकर रख दिया। भारतीय टीम के लिए shubmangill के साथ ruturajgaikwad की जोड़ी पारी की तूफानी शुरुआत करने के लिए मैदान में उतरी। पहले ओवर से ही इन्होंने अपनी खतरनाक तेवर वेस्टइंडीज को दिखाने शुरू कर दिए, जहां गिल ने खूबसूरत कवर ड्राइव से मैदान को चीरते हुए अपना खाता खोला था, तो गायकवाड़ भी कहां पीछे हटने वाले थे। मिड ऑन के ऊपर से गेंद को छक्के के लिए भेजकर इस बल्लेबाज ने भी काउंटर अटैक करना शुरू कर दिया। दोनों बल्लेबाजों ने पावर प्ले का बखूबी फायदा उठाया, जहां भारतीय टीम का स्कोर अट्ठावन रन था, तो वहीं ये दोनों खिलाड़ी भी दमदार फॉर्म में लग रहे थे, जहां से वेस्टइंडीज रनों पर लगाम लगाना चाहती थी, पर यहां से तबाही का ऐसा मंजर आया जैसे वेस्टइंडीज तो क्या पूरा क्रिकेट जगत आने वाले कई वर्षों तक नहीं भूल पाएगा। आपको बता दें, जैसन होल्डर को आड़े हाथों लेते हुए shubmangill ने जहां पहले कवर तो फिर मिड विकेट के ऊपर से लगातार दो गेंदों पर दो तूफानी छक्के जड़कर अपना पचासा पूरा किया। इसके लिए उन्होंने केवल छब्बीस गेंदों का इस्तेमाल किया था। तो दूसरी ओर से ऋतुराज ने भी अपने अतरंगी शॉट से अपना अर्धशतक पूरा कर लिया था। इनकी विस्फोटक बल्लेबाजी की बदौलत टीम इंडिया पंद्रह ओवरों में ही डेढ़ सौ रनों का आंकड़ा पार कर चुकी थी। वेस्टइंडीज के तो पसीने छूट गए थे, उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि कैसे इन दोनों खिलाड़ियों को रोका जाए। लेकिन दोस्तों, ये दोनों तो आज इतिहास रचने के इरादे से उतरे थे। shubmangill जहां काल का दूसरा नाम बनकर मैदान में मौजूद थे, तो वहीं धोनी के चेले ऋतुराज का बल्ला भी जमकर गरज रहा था। भारतीय क्रिकेट का प्रिंस shubmangill अपने टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के पहले शतक की तरफ बढ़ चला था। वो पचानवे रनों का आंकड़ा छू चुके थे। अब उन्हें अपने शतक के लिए केवल एक बड़े हिट की दरकार थी। उन्हें ऐसा करने से रोकने के लिए आ चुके थे रफ्तार के सौदागर अल्जारी जोसेफ। इस गेंदबाज ने सोचा कि वो गिल को रोक सकते हैं। आते ही उन्होंने एक जोरदार बाउंसर शुभमन के हेलमेट पर मार दी, जिस पर पूरा स्टेडियम सहम गया। ऐसा लगा कि ये बल्लेबाज गंभीर रूप से चोटिल हो गया, लेकिन गिल का हौसला बुलंद था। चुटकियों में वो दोबारा मैदान से उठ खड़े हुए और फिर जो हुआ उसे देखकर तो आप भी उन्हें सलाम करेंगे। जी हाँ, अगली गेंद पर ईंट का जवाब पत्थर से देते हुए शुभमन ने उसे स्टेडियम के बाहर मारकर पूरे क्रिकेट जगत को अपने कदमों पर झुका लिया। दोस्तों, इस लाजवाब खिलाड़ी ने केवल पैंतालीस गेंदों पर अपना टी ट्वेंटी इंटरनेशनल शतक पूरा कर न जाने कितने ही रिकॉर्ड की धज्जियां उड़ा दी।
जिसमें उन्होंने दस छक्के तो वहीं पाँच खतरनाक चौके भी जड़ दिए थे। उनकी अद्भुत बल्लेबाजी पर रोहित शर्मा से लेकर विराट कोहली यहाँ तक कि पूरा स्टेडियम खड़ा होकर तालियाँ बजा रहा था। वहीं दूसरे छोर पर खड़े ऋतुराज ने भी केवल पचपन गेंदों पर बानवे रनों की आतिशी पारी खेली, जिसमें उन्होंने नौ खौफनाक छक्के लगाए थे। उनकी विस्फोटक बल्लेबाजी के सामने तो वेस्टइंडीज खेमा रहम की भीख मांगने पर मजबूर हो गया था। लेकिन दोस्तों, अब आपको क्या लगता है कि ऋतुराज गायकवाड़ और shubmangill में से किसे भारतीय टीम के लिए ओपनिंग का मौका दिया जाना चाहिए? अपनी राय नीचे comment बॉक्स में ज़रूर।